गुड इवनिंग गाइस गाइस आज के इस वीडियो में मैंने आप लोग के लिए कुछ word meaning साथ में उसके अपोजिट वर्ड लेकर आई हूँ। आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है, चाहे आप बिगनर्स हो, चाहे आप एडवांस लर्नर हो, सभी के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ग्रामर कंप्लीट करने को तो हम कर लेते हैं, लेकिन दिक्कत उसमें आती है जब हमें word meaning का यूज़ करना होता है, क्योंकि हम हम जब इंग्लिश बोलते हैं तो सबसे ज़्यादा अटकते हैं word meaning में, क्योंकि हमें करेक्ट word meaning याद ही नहीं आते हैं। तो आज मैंने क्या सोचा कि आप लोग के लिए word meaning के साथ उसके अपोजिट वर्ड भी लेकर आऊँगी, ताकि आप word meaning भी सीख जाओगे, साथ में उसके अपोजिट वर्ड भी सीख जाओगे। बहुत ही मज़ेदार की आज की ये वीडियो है, आप लोगों को पूरा देखना है और मेरे साथ बोल बोल कर Practice करनी है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. देखिए फर्स्ट हमारा वर्ड है गाइस, इसकी पीडीएफ भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। उसका क्यूआर कोड आपको यहाँ पर दिया गया है, इसे आप स्क्रीनशॉट लेकर स्कैन करोगे तो आप सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाओगे और वहाँ से इसकी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो देखिए यहाँ पे word meaning है और यहाँ पे उसके अपोजिट वर्ड है। जैसे फर्स्ट हमारा है अबव। अबव का मतलब क्या होता है? ऊपर। अबव का मतलब क्या होता है? ऊपर। अबव का मतलब होता है ऊपर। अगर हम इसके अपोजिट वर्ड देखने जाए, इसका अपोजिट वर्ड होता है बिलो, यानी कि नीचे। अबव का opposite word below. Active, active का मतलब होता है सक्रिय, व्यस्त या तेज। एक्टिव रहना मतलब कोई काम करने में एक्टिव रहना, ठीक है, तो यानी कि सक्रिय रहना। उसका ऑपोजिट हो जाएगा लेजी, निष्क्रिय, कमजोर, यानी कि कोई काम में सुस्त बना रहना, लेजी रहना, ठीक है। नेक्स्ट है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट यानी कि स्वीकार करना, मतलब कोई प्रपोजल हो गया, स्वीकार करना, एक्सेप्ट करना। उसके अपोजिट वर्ड हो गए रिफ्यूज। रिफ्यूज मीन्स इनकार कर देना, एक्सेप्ट करना, इनकार कर देना, एक्सेप्ट, रिफ्यूज, एक्सेप्ट, रिफ्यूज, इस तरह से याद करना, ठीक है। अलाइव का मतलब होता है जिंदा, अलाइव मीन्स जिंदा और डेड मीन्स मृत, यानी कि मरा हुआ, dead, alive, dead. All, all मतलब होता है सभी, ऑल मतलब सभी, और इसका ऑपोजिट हो जाएगा नन, यानी कि कोई नहीं, गैर, all, none. Okay. Adult, adult का मतलब होता है वयस्क, मतलब बड़ा हो जाना, अडल्ट हो जाना, और इसका ऑपोजिट हो जाएगा चाइल्ड। चाइल्ड मीन्स बच्चा, एडल्ट, चाइल्ड। ओके। आंसर यानी कि उत्तर, आंसर यानी कि उत्तर देना, इसका ऑपोजिट हो जाएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन, क्वेश्चन यानी कि प्रश्न, आंसर, क्वेश्चन।
अग्री, अग्री मतलब सहमत होना, ऑपोजिट हो जाएगा डिसअग्री, मतलब असहमत होना, सहमत असहमत, अग्री डिसअग्री। एब्सेंट, एब्सेंट यानी कि अनुपस्थित होना और इसका ऑपोजिट हो जाएगा प्रेजेंट यानी कि उपस्थित होना, absent present. Okay, assist, assist यानी कि सहायता करना, किसी की हेल्प करना, हेल्प तो आप यूज़ कर सकते हो, प्लस असिस्ट का भी यूज़ कर सकते हो और उसका उसका ऑपोजिट हो जाएगा इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस यानी कि दखल देना, इंटरफेयर करना, किसी के मामले में इंटरफेयर करना। ओके, नेक्स्ट है अचीव। अचीव यानी कि प्राप्त करना या जीतना, मतलब कोई गोल है उसे अचीव करना, प्राप्त करना। उसको ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा फेल यानी कि नाकाम होना, हारना, नाकाम होना या फिर हारना। नेक्स्ट है ऐड। ऐड यानी कि जोड़ना, ऐड मीन्स जोड़ना और उसका ऑपोजिट हो जाएगा सब्सट्रैक्ट यानी कि घटाना, add subtract, add subtract. Afraid, afraid यानी कि भयभीत होना, डर जाना, अफ्रेड हो जाना। उसका ऑपोजिट हो जाएगा कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट यानी कि आत्मविश्वासी, निश्चय, विश्वस्त, यानी कि जिसको में बहुत ही विश्वास रहता है किसी चीज़ का, तो afraid, confident. After, after means बाद में और उसका ऑपोजिट हो जाएगा बिफोर यानी कि पहले। आफ्टर, बिफोर, आफ्टर, बिफोर, बाद में, पहले। ओके, नेक्स्ट एमेच्योर। एमेच्योर का मतलब होता है शौकिया या अव्यवसायी, मतलब किसी चीज़ का शौक होना, शौकिया होता है, एमेच्योर होता है। और उसका ऑपोजिट हो जाएगा प्रोफेशनल। प्रोफेशनल यानी कि पेशेवर, व्यवसायी, मतलब ये अब मतलब कोई काम से ही कोई काम रखता है, प्रोफेशनल होता है, काम से ही किसी से बात करेगा, कोई काम करेगा, ठीक है। और एमेच्योर यानी कि शौकीन होना, मतलब हर किसी से घुल मिल कर रहना। ओके, नेक्स्ट है इंसिएंट। एंशिएंट यानी कि प्राचीन या पुराना कोई वस्तु होता है ना, प्राचीन होता है, पुराने ज़माने वाली होती है एंशिएंट। एंड उसका ऑपोजिट हो जाएगा मॉडर्न यानी कि आधुनिक, नया, एंशिएंट और मॉडर्न। आर्ग्यू, आर्ग्यू यानी कि तर्क करना या बहस करना, कोई मामले में बहस करना। ऑपोजिट हो जाएगा अग्री यानी कि मान लेना या सहमत हो जाना। Argue, agree, agree, disagree. Okay, confuse नहीं होना। Argue, agree, argue, agree, disagree. Okay, arrive, arrive यानी कि पहुंचना, अराइव मीन्स पहुंचना और अपोजिट हो जाएगा डिपार्ट यानी कि प्रस्थान करना यानी कि निकलना, वहाँ पहुंचना हो गया, उसका प्रस्थान करना यानी कि निकलना, डिपार्ट, अराइव।
एरोगेंट, एरोगेंट यानी कि घमंडी या अक्कड़, जो बहुत घमंड होता है किसी में, ओके। और उसका ऑपोजिट हो जाएगा हम्बल, विनम्र, सीधा साधा। Arrogant, humble, arrogant, humble. Ascent, ascent यानी कि चढ़ना और उसका ऑपोजिट हो जाएगा डिस-, डिसेंड। असेंड, डिसेंड, उतरना, ओके। अटैक, अटैक यानी कि आक्रमण करना और डिफेंड यानी कि बचाव करना। Attack, defend, attack, defend, okay. Next, awake, awake यानी कि जागा हुआ, अवेक मीन्स जागा हुआ और अस्लीप यानी कि सोया हुआ। अवेक, अस्लीप, अवेक, अस्लीप, जागा हुआ, सोया हुआ, अवेक, अस्लीप। बैड, बैड यानी कि बुरा, गुड यानी कि अच्छा। Bad, good, bad, good. Beautiful यानी कि सुंदर, ब्यूटीफुल यानी कि सुंदर, ऑपोजिट हो जाएगा अगली यानी कि कुरूप या बदसूरत। ब्यूटीफुल मीन्स सुंदर, कुरूप मीन्स अगली, ब्यूटीफुल अगली। बिफोर यानी कि पहले, आफ्टर यानी कि बाद। जैसे कि अभी हम लोगों ने आफ्टर बिफोर देखा, वैसे ही बिफोर आफ्टर हो जाएगा, एक ही बात हुआ, ठीक है। अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेटिकल, अल्फ़ाबेट लेटर से हम लोग सीख रहे हैं, ठीक है। पहले ए का सीख लिया, उसके बाद हम बी का सीख रहे हैं। तो बिफोर यानी उसका ऑपोजिट हो जाएगा आफ्टर। बेटर, बेटर यानी कि अच्छा, ऑपोजिट हो जाएगा वॉर्स, वॉर्स यानी कि बदतर, खराब, तो हो जाएगा बेटर, वॉर्स। और देखिए बेटर आपका एक तरह से कॉम्पैरेटिव डिग्री हो गया ना, बेटर आपका कॉम्पैरेटिव डिग्री है, गुड बेटर कॉम्पैरेटिव डिग्री है, गुड बेटर बेस्ट। वैसे ही वर्स, वर्स भी आपका कॉम्पैरेटिव डिग्री है, ठीक है, ये भी कॉम्पैरेटिव डिग्री है। नेक्स्ट है बिग यानी कि बड़ा और इसका ऑपोजिट हो जाएगा स्मॉल या लिटिल, दोनों में से आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बिग, स्मॉल या लिटिल मतलब छोटा, ओके। बीटर, बीटर यानी कि खट्टा और स्वीट यानी कि मीठा, बीटर स्वीट, खट्टा मीठा। नेक्स्ट ब्रॉड, ब्रॉड यानी कि व्यापक और नैरो यानी कि संकीर्ण, मतलब ब्रॉड यानी कि बहुत बड़ा व्यापक उसका कारोबार है और नैरो यानी कि संकीर्ण मतलब, उम, छोटा सा जगह में कोई समा, कोई चीज़ है, ओके। बर्थ यानी कि जन्म या उद्गम, ऑपोजिट हो जाएगा डेथ यानी कि मृत्यु, मौत या अंत, बर्थ डेथ और alive dead, okay, got it.
ब्लैक यानी कि काला, वाइट यानी कि सफ़ेद, ब्लैक वाइट। ब्लंट यानी कि भोथरा, मोटा, बिना धार का। जैसे पेंसिल वगैरह हम लोग जब लिखते हैं और उसे शार्प नहीं करते हैं तो वो बहुत ही मोटा हो जाता है ना उसका नाखून, तो उसे हम कह सकते हैं ब्लंट। और जब उसे हम शार्पन कर देते हैं तो वो एकदम शार्प हो जाता है, तो उसे हम शार्प कहते हैं, तेज प्रखर वाला या फिर पैना यानी कि तेज धार वाला। ओके, तो ब्लंट, शार्प। बोल्ड यानी कि साहसी या निर्भीक, ऑपोजिट हो जाएगा टिमिड यानी कि डरपोक। बोल्ड, टिमिड, बोल्ड मतलब साहसी, टिमिड यानी कि डरपोक। ब्रेव यानी कि बहादुर, वीर, और कॉवर्ड यानी कि कायर, बुजदिल। ब्रीफ यानी कि संक्षिप्त, छोटा, मतलब कोई भी आंसर, जैसे कि बहुत ही बड़ा आंसर होता है तो हम बोलते हैं ना इसे छोटा कर दो, तो आप ब्रीफ कह सकते हो, ठीक है। और उसका ऑपोजिट हो जाएगा लॉन्ग यानी कि अधिक या लंबा। लंबा आंसर को ब्रीफ करनी, लॉन्ग आंसर को ब्रीफ करो यानी कि छोटा करो, संक्षिप्त करो। ओके, नेक्स्ट ब्राइट यानी कि चमकदार या तेज। ब्राइट मीन्स चमकदार या तेज और ऑपोजिट हो जाएगा डल यानी कि फीका, सुस्त। ब्राइट, डल। बिजी यानी कि व्यस्त, ऑपोजिट हो जाएगा आइडल यानी कि बेकार। आइडल यानी कि बेकार, इधर उधर बेकार बना रहता है। देखो एक आइडल होता है और एक आइडियल होता है। आइडियल का स्पेलिंग क्या होता है? आइडियल का स्पेलिंग होता है ये, आइडियल मतलब होता है आदर्श। ओके, आइडल, आइडियल, ठीक है। तो व्यस्त, आइडल यानी कि बेकार। बाय यानी कि खरीदना और सेल यानी कि बेचना। Buy, sell, buy, sell. Cautious यानी कि सावधान या फिर केयरफुल भी कह सकते हो, ठीक है। और ऑपोजिट हो जाएगा केयरलेस यानी कि लापरवाह, तो कॉशियस और केयरलेस। चीप यानी कि सस्ता, ऑपोजिट हो जाएगा एक्सपेंसिव यानी कि महंगा। Cheap, expensive, cheap, expensive. Clever यानी कि चालाक, क्लेवर मीन्स चालाक और ऑपोजिट हो जाएगा स्टूपिड यानी कि मूर्ख। Clever, stupid, clever, stupid. Catch, catch यानी कि पकड़ना, कैच मीन्स पकड़ना, ऑपोजिट हो जाएगा मिस यानी कि छोड़ना। कैच, मिस, पकड़ना, छोड़ना, catch, miss. Got it. Next, cry means रोना और लाफ मीन्स हंसना। क्राई, लाफ, क्राई, लाफ, हंसना, रोना। क्लाउडी यानी कि धुंधला, क्लाउडी यानी कि धुंधला और क्लियर यानी कि साफ। जैसे कि आसमान में बादल छाए हुए रहते हैं, जैसे कि बारिश का मौसम होता है तो बादल एकदम छाए हुए रहते हैं, तो क्लाउडी आप कह सकते हो। और अगर बारिश का मौसम नहीं होता है तो एकदम क्लियर रहते हैं स्काई, तो वहाँ पर क्लियर यूज़ कर सकते हो। क्लाउडी यानी कि धुंधला और क्लियर यानी कि साफ।
क्रूर, क्रूर यानी कि निर्दयी, क्रूर यानी कि निर्दयी और ह्यूमन यानी कि इंसानियत, ह्यूमन यानी कि इंसान, इंसानियत, क्रूर, ह्यूमन। क्लीन यानी कि साफ, डर्टी यानी कि गंदा या मैला, ठीक है। क्लीन यानी कि साफ, डर्टी यानी कि गंदा या मैला। क्लोज यानी कि बंद करना, क्लोज मीन्स बंद करना, ओपन मीन्स खोलना। Close open, close open. Cold यानी कि ठंडा और हॉट यानी कि गर्म। कोल्ड यानी कि ठंडा, हॉट मीन्स गर्म। कॉम्प्लेक्स यानी कि जटिल या पेचीदा, कॉम्प्लेक्स यानी कि जटिल या पेचीदा और सिंपल यानी कि सरल। कॉम्प्लेक्स यानी कि जटिल, पेचीदा और सिंपल यानी कि सरल, कॉम्प्लेक्स, सिंपल। ओके, नेक्स्ट है कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट मीन्स होता है इंसल्ट। कॉम्प्लीमेंट मीन्स इंसल्ट, अपमान करना। कॉम्प्लीमेंट मीन्स प्रशंसा और इंसल्ट मीन्स अपमान करना। कॉम्प्लीमेंट, इंसल्ट। कूल, कूल यानी कि ठंडा और वार्म यानी कि गर्म या गुनगुना। कोल्ड, हॉट, कूल, वार्म, ठंडा, गर्म या गुनगुना। क्रेजी यानी कि सनकी या झक्की, मतलब कोई बात के लिए सनकी रहता है, क्रेजी रहता है। और उसका ऑपोजिट हो जाएगा सेन यानी कि समझदार, विवेकी, कोई भी काम करता है समझ कर करता है, समझदार होता है, सेन। ओके, क्रुक्ड, क्रुक्ड यानी कि धूर्त, कुटिल और ऑपोजिट हो जाएगा स्ट्रेट यानी कि ईमानदार या सीधा। क्रुक्ड यानी कि धूर्त या कुटिल, मतलब कोई भी काम करो ना टेढ़ा मेढ़ा तरीका से करो, और उसका हो जाएगा स्ट्रेट यानी कि ईमानदार होता है, सीधा होता है, ठीक है। क्रूर यानी कि क्रूर या कठोर और इसका ऑपोजिट आप कह सकते हो काइंड। वैसे और एक जगह हम लोगों ने क्रूर देखा था ना, उसमें ह्यूमन इंसानियत भी कह सकते हो, निर्दयी भी कह सकते हो, और इसमें देखिए क्रूर यानी कि काइंड या दयालु भी आप कह सकते हो। बहुत सारे वर्ड होते हैं, बहुत सारे मीनिंग होते हैं अलग अलग, ठीक है। नेक्स्ट है डार्क। डार्क का मतलब होता है अंधेरा, ऑपोजिट हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा लाइट यानी कि सरल या प्रकाश। डार्क यानी कि अंधेरा, लाइट यानी कि प्रकाश, डार्क लाइट। डे यानी कि दिन और नाइट यानी कि रात, डे नाइट, डे नाइट। वैसे ही डिक्रीज यानी कि कम होना या घटना, डिक्रीज होना। अपोजिट इंक्रीज यानी कि वृद्धि होना या बढ़ना, decrease increase, decrease increase. Deep यानी कि गहरी या गहन और सैलो यानी कि छिछला, कम गहरा, ओझा। डीप यानी कि एकदम गहरा और सैलो यानी कि कम गहरा, गहरा है लेकिन कम गहरा है, और डीप यानी कि बहुत ही गहरा है, ठीक है।
डल यानी कि मंद और ब्राइट यानी कि चमकदार। डल यानी कि बहुत ही फीका फीका जैसा कलर होता है ना किसी का, तो हम उसे डल कह सकते हैं, और बहुत ही चमकदार कलर रहता है तो उसे ब्राइट कह सकते हैं। गॉट इट? डेंजर यानी कि खतरा और अपोजिट हो जाएगा सिक्योरिटी यानी कि सुरक्षा। डेंजर, सिक्योरिटी। डॉटर यानी कि बेटी और सन यानी कि बेटा। डॉटर, सन। डिफीट यानी कि हार, विक्ट्री यानी कि जीत। डिफीट, विक्ट्री। डिफेंस यानी कि बचाव करना, अटैक यानी कि हमला करना। डिफेंस यानी कि बचाव करना, अटैक यानी कि हमला करना। नेक्स्ट है डेंजरस। डेंजरस यानी कि खतरनाक, सेफ यानी कि सुरक्षित। Dangerous, safe, dangerous, safe. Death यानी कि मृत्यु और बर्थ यानी कि जन्म। अभी हम लोगों ने देखा था ना, उसमें बी लेटर से था तो यहाँ बर्थ और यहाँ डेथ लिखा हुआ था। अब डी लेटर, डी लेटर से सीख रहे हैं तो डेथ यानी कि मृत्यु, बर्थ यानी कि जन्म। डिमांड, डिमांड यानी कि मांग, सप्लाई यानी कि पूर्ति। डिमांड यानी कि मांग, सप्लाई यानी कि पूर्ति। नेक्स्ट है डिस्ट्रॉय। डिस्ट्रॉय यानी कि नष्ट करना या विनाश करना। नष्ट करना या विनाश करना ऑपोजिट हो जाएगा क्रिएट, बिल्ड, निर्माण करना। डिस्ट्रॉय मतलब कुछ कोई चीज़ नष्ट कर देना और बिल्ड या फिर क्रिएट यानी कि निर्माण करना किसी चीज़ का। तो डिस्ट्रॉय, क्रिएट या फिर destroy, build. Got it? Divide यानी कि विभाजन करना या बांटना, डिवाइड कर देना। ऑपोजिट हो जाएगा यूनाइट यानी कि संयुक्त करना, मिलाना। एक दूसरे से अगर अलग-अलग है तो उसे मिलाना तो यूनाइट, और डिवाइड यानी कि बंटवारा कर देना, ठीक है। नेक्स्ट है डाउन यानी कि नीचा और अप यानी कि ऊपर। Down, up, down, up. Drunk यानी कि पिया हुआ मदहोश। अपोजिट हो गया सॉबर यानी कि संयमी, समझदार। ड्रंक, सॉबर। नेक्स्ट है ईस्ट यानी कि पूर्व और वेस्ट यानी कि पश्चिम। गाइस अभी मैंने पूरा आप लोगों को एल ए लेटर से जेड लेटर तक नहीं करवाया है, इसमें आपको कुछ मिलेंगे और इसकी सेकेंड पार्ट भी जल्द मैं लेकर आए आऊँगी जिसमें आपको जेड लेटर तक सारे वर्ड और अपोजिट वर्ड मिल जाएंगे। ओके, तो देखिए ईस्ट यानी कि पूर्व और वेस्ट यानी कि पश्चिम। अर्ली, अर्ली यानी कि जल्दी और लेट यानी कि देर। Early, late, early, late. Enemy, enemy यानी कि शत्रु, ऑपोजिट हो गया फ्रेंड यानी कि दोस्त। इनेमी, फ्रेंड, शत्रु, दोस्त, इनेमी, फ्रेंड। इंजॉय यानी कि मजा करना, ऑपोजिट हो गया हेट यानी कि नफरत करना। इंजॉय, हेट, वैसे लव और हेट भी आप कह सकते हो, ठीक हो, ठीक है। इंजॉय, हेट। एवरीथिंग यानी कि सब कुछ और नथिंग यानी कि कुछ भी नहीं। Everything, nothing, everything, nothing. Exactly यानी कि सटीक और अप्रॉक्सीमेटली यानी कि अंदाज। एग्जैक्टली यानी कि सटीक, अप्रॉक्सीमेटली यानी कि अंदाज। इंटर यानी कि अंदर आना, लीव यानी कि छोड़ना, मतलब वो प्लेस को छोड़कर बाहर निकलना, लीव। ओके, नेक्स्ट है इवनिंग यानी कि शाम, मॉर्निंग यानी कि सुबह। Evening, morning, evening, morning. Expand यानी कि विस्तार करना, मतलब कोई व्यापार है उसका विस्तार करना, एक्सपेंड करना। और कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना और एक्सपेंड यानी कि विस्तार करना। फेल यानी कि असफल, पास यानी कि सफल। Fail, pass, fail, pass. Fat यानी कि मोटा और स्किनी यानी कि पतला। फेट, स्किनी, फेट यानी कि मोटा, स्किनी यानी कि पतला, फेट, स्किनी। फिक्शन, फिक्शन यानी कि कल्पना या कथा और फैक्ट यानी कि वास्तविक या तथ्य। Fiction, fact, fiction, fact. Float यानी कि तैरना और सिंक यानी कि डूबना। फ्लॉट, सिंक, फ्लॉट यानी कि तैरना, जैसे कि आ, मछली वगैरह तैरती है ना, तो वहाँ पर स्विम का यूज़ मत कीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्लॉट और स्विम में क्या अंतर है मैं आपको ये बता दूँ। स्विम का मतलब भी तैरना होता है, फ्लॉट का मतलब भी तैरना होता है, लेकिन अंतर क्या है? तो जो जन्मजात तैरने जानते हैं, जो जन्मजात तैरना जानते हैं यानी कि जब उनका जन्म हुआ तभी से वो तैरते हैं, तो वहाँ फ्लॉट का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल फिश, फिश को कोई सिखाता नहीं है कि तुम ऐसे तैरो तुम वैसे तैरो, वो जन्मजात तैरना जानती है, तो वहाँ फ्लॉट यूज़ करेंगे। और आम इंसान जैसे कि मैं हो गई, आप हो गए, हम लोग अगर तैरना सीखना चाहते हैं तो हमें कोई सिखाएगा, उसके बाद तो हम तैरना सीखेंगे। हम जन्मजात तैरना नहीं जानते, जब हम लोग का बचपन हुआ तभी से हम तैरते नहीं हैं, हमें सिखाया जाता है, तो हम वहाँ यूज़ करेंगे स्विम का। तो ये फ्लॉट और स्विम में अंतर है, गॉट इट। इसका ऑपोजिट हो जाएगा सिंक यानी कि डूबना, गॉट इट। फॉलो यानी कि अनुकरण करना, लीड यानी कि नेतृत्व करना, अनुकरण करना, नेतृत्व करना, फॉलो, लीड। नेक्स्ट है फुलिश, फुलिश यानी कि बेवकूफ़ी और वाइस यानी कि समझदारी। फुलिश, वाइस, बेवकूफ़ी, समझदारी, फुलिश, वाइस। फॉरगिव यानी कि क्षमा करना, ब्लेम यानी कि दोषी ठहराना। फॉरगिव मतलब क्षमा करना, ब्लेम यानी कि दोषी ठहराना। नेक्स्ट है फ्रीज यानी कि जमाना, फ्रीज मीन्स जमाना और बॉयल मीन्स उबालना। फ्रीज, बॉयल, फ्रीज, बॉयल, इस तरह से आप याद करना, ठीक है।
फुल यानी कि भरा और एम्प्टी यानी कि खाली। फुल एम्प्टी, फुल एम्प्टी, भरा खाली। जेनरस, जेनरस यानी कि उदार और स्टिंगी यानी कि कंजूस। माइजर का भी यूज़ कर सकते हो, फॉर एग्जांपल माइजर का भी यूज़ कर सकते हो कंजूस के लिए। जेनरस, माइजर या स्टिंगी। जेंटल सौम्य या सुशील, रफ कठोर या शिष्ट। Gentle rough, gentle rough, okay. Gentle यानी कि नर्म, नर्म दिल वाला और रफ यानी कि कठोर, ओके। जेंटल रफ। जाइंट यानी कि विशाल या बहुत बड़ा, ड्वार्फ यानी कि बौना, नाटा। जाइंट ड्वार्फ, जाइंट ड्वार्फ, ठीक है। नेक्स्ट है गिव यानी कि देना, रिसीव यानी कि लेना। गिव रिसीव, गिव मतलब देना, रिसीव मतलब लेना। ग्लूमी, ग्लूमी मतलब उदास या दुखी हो जाएगा। चीयरफुल आनंदित, हर्षित। Gloomy cheerful, gloomy cheerful. Grief यानी कि दुख या रंज, रंज को भी दुख बोला जाता है, ठीक है। जॉय आनंद या खुशी। ग्रीफ जॉय, ग्रीफ मतलब दुख और जॉय मतलब खुशी, ठीक है। गिल्टी यानी कि कसूरवार या दोषी। इनोसेंट यानी कि बेकसूर, सीधा साधा या मासूम, मासूम। Guilty innocent, guilty innocent. Happy यानी कि खुश, सैड यानी कि उदास। हैप्पी सैड, हैप्पी सैड, खुश उदास। हार्ड यानी कि सख्त, इसका ऑपोजिट हो जाएगा सॉफ्ट यानी कि नर्म। Hard soft, hard soft. Heaven यानी कि स्वर्ग और हे, हेल यानी कि नर्क। हीवन हेल, हीवन हेल, स्वर्ग नर्क। हैवी, हैवी यानी कि भारी और लाइट यानी कि हल्का। हैवी लाइट, भारी हल्का, हैवी लाइट। हाई यानी कि ऊंचा, लो यानी कि नीचा। हाई यानी ऊंचा, लो यानी नीचा, हाई लो। हायर यानी कि मजबूर, मजदूरी पे रखना, मतलब किसी को नौकरी पे रखना, मजदूरी पे रखना, हायर करना। और फायर यानी कि मजदूरी से निकालना, hire fire, hire fire. Hire मतलब मजबू-, मजदूरी पे रखना और फायर यानी कि मजदूरी से निकालना, फायर कर देना। यूज़ यानी कि विशाल या बहुत बड़ा और टिनी यानी कि बहुत छोटा। Huge tiny, huge tiny. Hungry यानी कि भूखा, फुल यानी कि भरपेट। हंग्री फुल, हंग्री फुल। आइडल यानी कि बेकार, निष्क्रिय, जो खाली बैठा हुआ रहता है। एक्टिव चुस्त या सक्रिय, जो हमेशा बिजी रहता है। आइडल एक्टिव बोल सकते हो या बिजी भी बोल सकते हो, ठीक है। इन मतलब अंदर, आउट मतलब बाहर, in out, in out, okay.
नेक्स्ट है इंक्लूड। इंक्लूड मतलब होता है शामिल करना, एक्सक्लूड मतलब होता है छोड़ देना। इंक्लूड, एक्सक्लूड, इंक्लूड, एक्सक्लूड, शामिल करना, छोड़ देना। इंडिविजुअल मतलब व्यक्ति या फिर अलग अलग, अलग अलग इंडिविजुअल। और ग्रुप यानी कि समूह, झुंड। Individual, group, individual, group. Innocent बेकसूर, सीधा साधा या मासूम, गिल्टी यानी कि कसूरवार। Innocent, guilty, innocent, guilty. Inside यानी कि भीतर या अंदर, आउटसाइड यानी कि बाहर। Inside, outside, inside, outside, in, out, in, out. Okay. Joy यानी कि खुशी, सैडनेस यानी कि उदासी या फिर ग्रीफ का भी यूज़ कर सकते हो। अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, जॉय यानी कि खुशी, सैडनेस यानी कि उदासी या फिर ग्रीफ यानी कि दुखी। ठीक है। काइंड यानी कि दयालु, क्रूर यानी कि क्रूर। ठीक है, काइंड यानी कि दयालु, क्रूर यानी कि निर्दयी, जिसको दया ना आती हो। ठीक है। नॉलेज यानी कि ज्ञान, इग्नोरेंस यानी कि अज्ञान। Knowledge, ignorance. Okay. Next, lack यानी कि कमी और प्लेंटी यानी कि भरपूर। लेक यानी कि कमी, प्लेंटी यानी कि भरपूर। लेडी यानी कि भद्र महिला और जेंटलमैन यानी कि भद्र पुरुष। Lady, gentleman, lady, gentleman. Land यानी कि ज़मीन और स्काई यानी कि आसमान, ये सब तो आपको पता है। लैंड ज़मीन, स्काई आसमान। और एक लैंड का मतलब होता है उतरना, जैसे लैंड करना है ना, लैंड करना। और ऑपोजिट हो जाएगा टेक ऑफ यानी कि उड़ान भरना, जैसे कि एरोप्लेन में आप चढ़ते हो या किसी में भी, तो उड़ान भरता है यानी कि टेक ऑफ करता है और उतरता है यानी कि लैंड करता है, है ना। लार्ज यानी कि बड़ा, स्मॉल यानी कि छोटा, large small, large small. Last यानी कि आखिरी, फर्स्ट यानी कि पहला, लास्ट यानी कि आखिरी, फर्स्ट यानी कि पहला। लेट यानी कि देर, अर्ली यानी कि जल्दी, late early, late early. Next है लाफ यानी कि हंसना, क्राई यानी कि रोना। लाफ क्राई, लाफ क्राई। आप लोगों में से काफ़ी लोगों को ये लगता होगा कि मैम एक ही वर्ड आप बार बार करवा रहे हो, तो गाइस आप ध्यान दीजिए, मैं ए लेटर से मैंने स्टार्ट किया, जिसमें सी लेटर जब आया था वहाँ पर क्राई आपको देखने को मिला था। दोबारा आपको इसलिए देखने को मिलता है क्योंकि एल से लाफ होता है और अभी हम एल लेटर से सब सीख रहे हैं, इसलिए आपको डबल डबल देखने को मिल सकता है, तो उसे कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको याद कर लो। ओके, तो लाफ यानी कि हंसना, क्राई यानी कि रोना। लेजी सुस्त या आलसी, उसका ऑपोजिट एक्टिव या बिजी कह सकते हो, लेजी या फिर आइडल भी कह सकते हो। ठीक है।
लर्न यानी कि सीखना, टीच यानी कि सिखाना। लर्न यानी कि सीखना, टीच यानी कि सिखाना। लीव यानी कि छोड़ना या विदा लेना। अराइव या इंटर मतलब आना या पहुंचना। लीव, अराइव या इंटर, लीव, एंटर या अराइव। लेफ्ट यानी कि उल्टा, राइट यानी कि सीधा। Left right, left right. Lend यानी कि उधार लेना, बोरो यानी कि उधार, लैंड यानी कि उधार देना और बोरो यानी कि उधार लेना। Lend borrow, lend borrow. Less यानी कि कम, मोर यानी कि ज़्यादा होना। Less more, less more. Next है लाई यानी कि झूठ बोलना और ट्रूथ यानी कि सच। लाई झूठ, ट्रूथ सच, लाई ट्रूथ। फिर से लाई यानी कि लेटना या आराम करना। एक लाई मतलब होता है झूठ बोलना और एक लाई का मतलब होता है लेटना या आराम करना। तो इसका ऑपोजिट हो जाएगा स्टैंड यानी कि खड़ा होना। वैसे सिट का ऑपोजिट भी स्टैंड हो जाएगा, ठीक है। लाइफ यानी कि ज़िंदगी और डेथ यानी कि मौत। लाइफ मीन्स ज़िंदगी, डेथ मीन्स मौत। लाइट यानी कि प्रकाश, डार्क यानी कि डार्क यानी कि अंधेरा या फिर हैवी मतलब अंधेरा नहीं होता है, ठीक है। डार्क मीन्स अंधेरा और लाइट मतलब हल्का भी तो होता है ना। लाइट का मतलब हल्का भी होता है और हैवी का मतलब भारी होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप याद करना, लाइट मतलब प्रकाश, डार्क मतलब अंधेरा, लाइट मतलब हल्का, हैवी मतलब भारी, ओके। लाइक मतलब पसंद करना, हेट या डिसलाइक मतलब पसंद ना करना। Like dislike, like dislike, love hate, okay. Likely यानी कि संभव, अनलाइकली यानी कि असंभव, लाइकली अनलाइकली। लिक्विड यानी कि तरल या द्रव्य, सॉलिड यानी कि ठोस या सख्त, लिक्विड ठोस। नेक्स्ट है लिटिल यानी कि थोड़ा या नन्हा, लिटिल मीन्स थोड़ा या नन्हा। बिग या लार्ज मतलब ज़्यादा या बड़ा, देखिए ज़्यादा या बड़ा, बिग या लार्ज, ओके। लिव मतलब जीना और लाइफ डाई मतलब मरना। लिव मतलब जीना, डाई मतलब मरना। लोनली मतलब निर्जन या अकेला और क्राउडेड यानी कि भीड़ भाड़ या भरा होना, लोनली क्राउडेड। लॉन्ग यानी कि लंबा, शॉर्ट यानी कि नाटा, लॉन्ग शॉर्ट। लूज यानी कि ढीला, टाइट यानी कि सख्त, सख्त, ओके, सौ आधा क लूज टाइट। लॉस यानी कि खोना या हारना, फाइंड या विन मतलब पाना या जीतना, ठीक है।
लूज़र यानी कि असफल व्यक्ति, विनर यानी कि सफल व्यक्ति। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोगों ने 280 word meaning देखे हैं। हाँ कुछ कुछ डबल आ सकते हैं, लेकिन हम लोगों ने 280 word meaning देखा, जिनमें 140 का हम लोगों ने opposite वर्ड देखा। तो ये अभी हम लोगों ने एल ए लेटर से एल लेटर तक के opposite वर्ड हम लोगों ने देख लिया। और बाकी नेक्स्ट पार्ट में लेकर आऊँगी, अगर आपको ये याद हो जाएंगे अच्छी तरह से इसका इसका पीडीएफ लेने के लिए आप यहाँ स्क्रीनशॉट लीजिए स्लाइड का और यहाँ पर स्कैन कीजिएगा तो डायरेक्टली आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाइएगा, जिसकी पीडीएफ मैं अपलोड कर दूँगी टेलीग्राम पर। तो आप इसे डाउनलोड करके इसे याद कर लेना। देन अगर आपको याद हो जाएगा तो आप कमेंट में बताना, इसके आगे वाले opposite वर्ड मैं लेकर आऊँगी। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को समझ में आ चुका है और आप लोगों को इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए। तो गाइस आज की ये वीडियो में हम लोगों ने opposite word plus word meaning देखा था। आप लोगों को कैसा आज का ये वीडियो लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ये बिगनर्स और एडवांस लर्नर दोनों के लिए था। गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि रोज़ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और अगर इसी तरह से और भी आप opposite वर्ड सिनोनिम्स की वीडियो चाहते हो तो लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे word meaning plus synonyms plus opposite word plus examples वाली वीडियो चाहते हो तो लेफ्ट साइड क्लिक करके वो वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हो। और राइट साइड क्लिक करके आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर जिस भी टॉपिक पे आपको कंफ्यूजन है या फिर thirty days live speaking class में आप हमें ज्वाइन करना चाहते हो तो वहाँ आप प्ले प्लेलिस्ट में जाकर आप विजिट कीजिएगा thirty days live speaking class, वहाँ से आपको मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।